Hello kids, my name is Alka Sharma, I am your math teacher. Today we will learn page number 26 and 27 इसमें हम पढ़ेंगे number 33, 34, 35 and 36 पहले हम पढ़ते हैं page number 26 इसमें हम number पढ़ेंगे 3, 3, 33 यहां dots बने हैं इनको मिलाके हम number लिखेंगे 3, 3, 33 dots को मिलाएं और number लिखेंगे number 3, 3, 33 3, 3, 33 number 33 number 33 3, 3, 33 यहां आपको red dot दिख रहा हैं इसमें हम लिखेंगे number 3 पहले कर्व करेंगे उसके नीचे एक और कर्व करेंगे number 3 उसके बाद में एक बार और हम 3 लिखेंगे यह मिलके बन गया number 3, 3, 33 3, 3, 33 3, 3, 33 इस लाइन में भी हम ऐसी ही रिखेंगे number 33 33 number 33 33 33 33 Now look at here यहां हम लिखेंगे number 34 यह dots दिए हैं इनको मिला के हम number लिखेंगे number 3 4 34 3 4 34 34 4 34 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 36 35 No. 3, 4, 30, 4 3, 4, 30, 4 3, 4, 30, 4 3, 4, 30, 4 3, 4, 30, 4 No. 34 No. 34 No. 34 No. 34 No. 34 No. 34 अब हम पढ़ेंगे पेच No. 27 इस पेच में लिखना सीखेंगे No. 35, 35 and No. 36, 36 पहले हम No. लिखेंगे No. 35, 35 यहाँ डॉट है उसको मिलाके हम No. लिखेंगे 3, 5, 30, 5 3, 5, 30, 5 Number 3 5, 30, 5 3, 5, 30, 5 3, 5, 30, 5 यहां देखिए, यह Red Dot है इस पे हम लिखेंगे Number 3 उपर लेके जाएंगे Blue Line पे Curve करेंगे उसके नीचे एक और Curve करेंगे Number 3 अब हम लिखेंगे Number 5 यह Red Dot है इस पे Sleeping Line बनाएंगे फिर छोटा सा Slending Line बनाएंगे उसके बाद में नीचे Curve करेंगे यह है Number 5 यह मिलके बना Number 35 Number 3 5, 35 Number 3 5, 35 3, 5 3, 5 Number 35 अब हम लिखना सीखेंगे Number 3, 6, 36 यहां डॉट्स दिये हैं उनको मिला के हम Number लिखेंगे Number 3, 6, 36 3, 6, 36 3, 6, 36 3, 6, 36 यहां आपको रैड डॉट्स दिख रहा है उसको ब्लू लाइन पे कर्व करेंगे उपड लेके जाएंगे अब नीचे एक और कर्व करेंगे यह बन गया Number 3 अब हम लिखेंगे Number 6 इसको कर्व करेंगे और यहां पे सर्कल बना देंगे यह बन गया Number 6 यह मिल के बना Number 3, 6, 36 3, 6, 36 Number 3, 6, 36 Number 3, 6, 36 आपको समझ में आया Thank you